एक पिता एक अदालत में अपने इकलौते बेटे के खिलाफ शिकायत दाखिल करने के लिए हाजिर हुआ। जज साहब ने पूछा, आपको अपने बेटे से क्या शिकायत है? बूढ़े बाप ने कहा कि मैं अपने बेटे से उसकी हैसियत के हिसाब से हर महीने का खर्च मांगना चाहता हूँ। जज साहब ने कहा, वो तो आपका हक है, इसमें सुनवाई की क्या ज़रूरत है? आपके बेटे को हर महीने खर्च देना होगा। बाप ने कहा कि मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है, फिर भी मुझे हर महीना अपने बेटे से खर्चा लेना चाहता हूँ, वो रकम चाहे कम ही क्यों ना हो। जज साहब आश्चर्यचकित होकर बाप से कहने लगे, आप इतने मालदार हो तो आपको बेटे से क्यों पैसे लेने की आवश्यकता है? बाप ने अपने बेटे का नाम और पता देते हुए जज साहब से कहा, आप मेरे बेटे को अदालत में बुलाएंगे तो आपको बहुत कुछ पता चल जाएगा। जब बेटा अदालत में आया तो जज साहब ने बेटे से कहा कि आपके पिताजी आपसे हर महीना खर्चा लेना चाहते हैं, चाहे वो रकम कम क्यों ना हो। बेटा भी जज साहब की बात सुनकर आश्चर्यचकित हो गया। कहने लगा, मेरे पिताजी बहुत अमीर हैं, उनके पास पैसों की भला क्या ज़रूरत है। जज साहब ने कहा, यह आपके पिता की मांग है, वह अपने में स्वतंत्र हैं। पिता ने जज साहब से कहा कि आप मेरे बेटे से कहिए कि वह मुझे हर महीने सौ रुपये देगा, वो भी अपने हाथों से, उस पैसे में बिल्कुल भी देरी न करेगा। फिर जज साहब ने बूढ़े आदमी के बेटे से कहा कि तुम हर महीने सौ रुपये बिना देरी के अपने पिताजी के हाथों में दोगे, ये आपको अदालत हुक्म देती है। मुकदमा ख़त्म होने के बाद जज साहब बूढ़े आदमी को अपने पास बुलाते हैं। उन्होंने बूढ़े आदमी से पूछा कि अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपसे एक बात पूछूंगा, आपने बेटे के खिलाफ यह केस क्यों किया? आप तो बहुत अमीर आदमी हो और ये इतनी छोटी सी कीमत। बूढ़े आदमी ने रोते हुए कहा, जज साहब, मैं अपने बेटे का चेहरा देखने के लिए तरस गया था। वह अपने कामों में इतना व्यस्त रहता है, एक ज़माना गुजर गया उससे मिला नहीं और ना ही बात हुई, ना आमने सामने और ना फ़ोन पर। मुझे अपने बेटे से बहुत मोहब्बत है, इसलिए मैंने उस पर यह केस किया ताकि हर महीने मैं उससे मिल सकूं, मैं उसको देखकर खुश हो लिया करूँगा। ये बात सुनकर जज की भी आंखों में आंसू आ गए। जज साहब ने बूढ़े आदमी से कहा कि अगर आप पहले बताते तो मैं उसको नज़रअंदाज और ख्याल न रखने के जुर्म में सज़ा करा देता। बूढ़े बाप ने जज साहब की तरफ मुस्कुराते हुए देखा और कहा, अगर आप सज़ा कराते तो मेरे लिए ये दुख की बात होती, क्योंकि सच में उससे मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ। मैं हरगिज़ नहीं चाहूँगा मेरी वजह से मेरे बेटे को कोई सज़ा मिले या उसे कोई तकलीफ़ हो। तो फ्रेंड्स, इस कहानी से हमें यही प्रेरणा मिलती है कि माँ बाप को आपके पैसे की ज़रूरत नहीं है, उनको आपके समय की ज़रूरत है। वक्त के रहते उनसे रोज़ बातें कर लिया करो, आपका कुछ नहीं जाएगा, परंतु आपको अपने माँ बाप का आशीर्वाद ज़रूर प्राप्त होगा, वरना एक दिन याद करके पछताओगे और उनको याद करके अपने आप को कभी माफ़ नहीं कर पाओगे। आशा करती हूँ कि आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। कहानी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you.